नमस्कार दोस्तों, SSC GD के फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं। दो बातें आज हम करेंगे। फॉर्म भरते समय आपको किन बातों का ध्यान रखना है, क्या ऑप्शंस चुनने हैं, और दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रेफरेंस कि आपको प्राथमिकता क्या देनी है। इन दोनों चीजों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। मैं आपको प्रॉपर स्क्रीनशॉट्स और सारी चीजें दिखाऊंगा कि आपको कौन से ऑप्शंस दिखाई देंगे, आपको क्या करना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे आप में से ऐसे हो सकते हैं जो पहली बार इस एग्जाम के लिए अपीयर होने वाले हैं, पहली बार फॉर्म भरने वाले हैं, एसएससी के पोर्टल पर पहली बार जाने वाले हैं। तो वो सारी बातें हम यहाँ पे बहुत अच्छे से करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको बस ये पता होना चाहिए कि 5 सितंबर से फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुके हैं, 14 सितंबर इसकी अंतिम तिथि रहने वाली है। आपकी अगर कोई मिस्टेक हो जाती है तो आपको करेक्शन के लिए भी टाइम मिल जाएगा नवंबर में। तो 5 नवंबर से 7 नवंबर यानी 3 दिन के लिए आपको करेक्शन का समय मिल जाएगा। अगर आपको कोई चेंजेस करना है तो आप यहां पे कर सकते हैं। कोशिश करिएगा कि ऐसी कोई स्थिति ना बने, है ना, क्योंकि जनरली फोटो के कारण, सिग्नेचर के कारण, कुछ और दूसरे इंफॉर्मेशन के कारण कभी-कभी कुछ गलतियां होती हैं जिनके कारण फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है। इस वीडियो को आप पूरा देख लोगे तो शायद आपकी कोई गलती ना, ना हो और आपका फॉर्म एक बार में ही अच्छे से एक्सेप्ट हो जाए। ठीक है, आपको पता ही है कि वैकेंसीज टोटल इस बार जो आई है वो 39,481 है, 39,481 है। बहुत अच्छी संख्या आपको मिली है एक लंबे समय के बाद, तो मौका हाथ से आपको जाने नहीं देना है। मिनिमम एज 18 है, मैक्सिमम 23 है, बाकी कैटेगरी वाइज रिलैक्सेशन है। आगे अब हम जैसे ही फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे, दो छोटी सी बातें आपको बता देता हूं। पहला तो ये कि आपको ये सबको अच्छे से जान लेना है। मैं तो अपनी तरफ से प्रेफरेंस बताऊंगा कि आपके लिए क्या अच्छा है, लेकिन अगर आप खुद एक बार इसको जान लोगे कि बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ, एआर, आईटीबीपी सब क्या होते हैं, कहां पोस्टिंग मिलती है, क्या काम करना होता है और ट्रांसफर होते हैं कि नहीं होते हैं, जिंदगी भर आपको किस क्षेत्र में रहना पड़ेगा, ऐसी बहुत सारी बातें जो बच्चों को नहीं पता होती। जो सुना हुआ है, जो दोस्त ने कहा, जो किसी के वीडियो में देख लिया, हमने वो भर दिया, या कुछ पता ही नहीं है, फॉर्म भरने वाले नहीं, ऑनलाइन फॉर्म भरने वाले ने जो A B C D E F G H लिखा, क्या प्रेफरेंस आपको मिला, आपको तो जब ज्वाइनिंग आई तब पता चला कि अरे मेरा नंबर तो इसमें आ गया है। तो इसीलिए इंफॉर्मेशन, नॉलेज हमेशा अच्छा रहता है। आप यूट्यूब पे सर्च करिएगा what is CRPF CISF, ये एक बहुत शानदार वीडियो है, आपको इसमें सारी क्लैरिटी मिलेगी और यूट्यूब का नंबर 1 वीडियो है। आप बस इतना ही लिखेंगे, सबसे ऊपर आपको ये वीडियो मिलेगा, इसको अच्छे से देख लीजिए तो आपका और अच्छा प्रेफरेंस के मामले में आपका नॉलेज हो जाएगा कि आपके लिए क्या सही है क्या गलत है। आ, इसके अलावा अगर आपको मैथ्स का लेवल देखना है तो मैंने कल ही एक क्लास ली थी, इन वीडियोस की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में लगवा दूंगा। आपको अगर मैथ्स जानना है और पूरा सिलेबस जानना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक्स हैं जिससे आप सिलेबस, एग्जाम का लेवल, सारी चीजों को जान सकते हैं।
चलिए अब हम शुरुआत करते हैं, पूरा अंत तक आप देखिएगा। दो चीजें हैं, अगर आप एसएससी के पहले भी कोई एग्जाम देते आए हैं तो आपने पहले से रजिस्ट्रेशन करा के रखा होगा। अगर आप एसएससी का पहली बार एग्जाम दे रहे हैं तो डायरेक्ट आप अप्लाई फॉर्म नहीं भर पाओगे, आपको पहले OTR one time registration process follow करनी पड़ेगी, उसके बाद आप इसका फॉर्म भर पाएंगे। और वन टाइम रजिस्ट्रेशन जैसे रेलवे में भी होता है, आजकल सभी जगह होने लगा है कि आप अपना रजिस्ट्रेशन एक बार करा लो, अपनी सारी इंफॉर्मेशन एक बार डाल दो, ताकि हर बार फॉर्म भरते समय बार बार अपनी इंफॉर्मेशन ना डालनी पड़े। अच्छी प्रोसेस है। तो एक बार आप कर देंगे तो आगे कभी भी एसएससी का कोई भी आप एग्जाम दोगे तो वो रजिस्ट्रेशन हर एग्जाम में आपको काम आएगा और आपका फॉर्म बहुत जल्दी फिलअप हो जाएगा। तो अगर आपने पहले कभी एसएससी का एग्जाम दिया है या जीडी का एग्जाम दिया है तो आपको वन टाइम रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस फॉलो नहीं करनी है, सीधे SSC gd 2025 के लिए अप्लाई करना है। पहली बार भर रहे हो, रजिस्ट्रेशन आपको कराना पड़ेगा। तो देखो, आप एसएससी की वेबसाइट पे जाओगे, ssc.gov.in, डिस्क्रिप्शन में हम उसकी भी लिंक लगवा देंगे। तो आप एसएससी की ऑफिशियल और न्यू वेबसाइट पर जाना और यहां पे आपको लॉगिन एंड रजिस्टर का ऑप्शन दिखेगा सबसे ऊपर। आप पहली बार करें या लॉगिन करें, दोनों के लिए यही ऑप्शन आएगा। तो हम पहले यह बात कर लेते हैं कि अगर पहली बार कोई फॉर्म भर रहा है तो उसको क्या करना पड़ेगा। तो यहां पे जब आप जाएंगे, अगर आप पहले से रजिस्टर्ड यूजर हैं तो अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और सारी चीजें कैप्चा आप डालेंगे, लॉगिन करेंगे, हो जाएगा। नए हैं तो आप पहले रजिस्ट्रेशन नाउ पे जाइए, इसको कहते हैं ओटीआर, वन टाइम रजिस्ट्रेशन, और इसमें भी सारी बेसिक चीजें रहेंगी। आप आगे बढ़ेंगे, कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपसे सबसे पहले आपका आधार वेरिफिकेशन कराया जाएगा, जो आजकल सब जगह कॉमन हो चुका है। आप अपना आधार नंबर डालेंगे, वो वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद फिर आपका नाम पूछा जाएगा। अब यहां पर ध्यान रखिए कि अपना नाम हमेशा टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही भरिएगा, और क्योंकि इसमें कभी कंफ्यूजन हो जाता है तो इसलिए टेंथ की मार्कशीट पर जो है उसी के अकॉर्डिंग आप भरिएगा। और यहां लिखा हुआ भी मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट। फिर इसके अलावा आपने कभी अगर नाम चेंज करा है तो उसकी डिटेल्स आपको देनी पड़ेगी। जेंडर हो गया, फादर्स नेम हो गया, डेट ऑफ बर्थ हो गया, है ना, वेरीफाइड डेट ऑफ बर्थ आपको डबल करना पड़ेगा, मदर्स नेम आ गया, बेसिक चीज है, मतलब कुछ भी नया नहीं है। आपका टेंथ जो है वो टेंथ एजुकेशन बोर्ड किस बोर्ड से आपने करा है, उसका रोल नंबर क्या था, वेरीफाई आपका रोल नंबर हो गया, कब आपने पास किया था। इसके अलावा आपका मोबाइल नंबर जो ओटीपी के थ्रू वैलिडेट हो जाएगा, ईमेल आईडी ये आपका हो जाएगा। तो ये सब वन टाइम प्रोसेस है। आपको आपको यहाँ पे एक अपना रजिस्ट्रेशन नंबर शो करेगा। इसके बाद फिर आप कंटिन्यू करेंगे, ठीक है, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, फिर यहाँ पे आपको ये पासवर्ड दिखा देगा, सारी चीजें आ जाएंगी। इसके बाद आपको एक फाइनल आएगा कि अपना एक परमानेंट पासवर्ड बना लीजिए, ताकि अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, और इसको अच्छे से नोट कर लेना, जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका जनरेट हुआ सारी इंफॉर्मेशन आपको मोबाइल पर भी मिल जाएगी। तो रजिस्ट्रेशन नंबर नोट कर लीजिए, एक पासवर्ड अपने मन का बना लीजिए कि आप जो भी पासवर्ड चाहते हैं, ओल्ड पासवर्ड, नया पासवर्ड बनाइए, सेव करिए, और आगे हमेशा फिर आप उसी से लॉगिन कर पाएंगे। सिक्योरिटी के लिए कि कभी आप पासवर्ड भूल जाते हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर भूल जाते हैं, या लॉगिन की सेफ्टी रहे, तो एक सिक्योरिटी क्वेश्चन आता है, अपने हिसाब से सिक्योरिटी क्वेश्चन सिलेक्ट करिए और उसके हिसाब से अपना ही आंसर सेट करिए। उसके बाद आपकी सारी प्रोसेस ऑलमोस्ट खत्म हो गई है, है ना। हाँ, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है आपकी कैटेगरी। तो अपनी कैटेगरी आप यहां करेंगे, नेशनलिटी आप यहां पे डालेंगे, अगर डिसेबिलिटी है तो वो हो गया, एक विजिबल आइडेंटिफिकेशन मार्क्स, जैसे जनरली सबसे कॉमन होता है कि चेहरे पर मोल, है ना, यानी मोल ऑन फेस हो गया, तो जो भी आइडेंटिफिकेशन मार्क है, चेहरे पर है, हाथ पे है, शोल्डर पे है, जो भी आपको लगता है वो आप यहां पे लिख सकते हैं। डिसेबिलिटी अगर है तो वो आप यहां पे मेंशन करेंगे, अपना permanent address proper pin code के साथ यहां पर आप डालेंगे। यहां पे I agree पर क्लिक करेंगे और इसके बाद डिक्लेयर करेंगे और आपको सक्सेस का मैसेज आ जाएगा। बहुत सिंपल है, कुछ भी इसमें दिक्कत नहीं आती है। सिंपल, कोई भी आपने अगर पहले कभी कुछ ऑनलाइन प्रोसेस करी है तो आराम से आप कर सकते हो, डरने की कोई बात नहीं है इसमें। ये आपका वन टाइम प्रोसेस हो गया, ये इसके बाद कभी नहीं करना पड़ता है, ये पहली बार के लिए है। इसके बाद आगे कभी फॉर्म भरोगे तो डायरेक्ट आपको लॉग इन करना है। अब फायदा क्या है, एक बार डिटेल डाल दी, सब उठकर आ जाएगी अपने आप। अब आप जाएंगे फॉर्म फिलअप पे, तो जब आप फॉर्म फिलअप पे जाएंगे आपको दिखने लगेगा कि लाइव एग्जामिनेशंस में SSC GD अप्लाई पर क्लिक करेंगे। यहां पर वो सारी चीजें बता देंगे कि भैया क्या-क्या ध्यान रखना है, फोटोग्राफ, सिग्नेचर, क्या साइज होना चाहिए, क्या डायमेंशन होने चाहिए। आप आगे बढ़ेंगे। अब यहां पर हमने ये सारी चीजें हटा दी हैं, लेकिन यहां पर आपको सारी चीजें शो करेगा। आपका जो नाम आपने वहां डाला था, है ना, फादर्स नेम आ गया, मदर्स नेम आ गया, ये सब हमने हाइड करे हुए हैं। हमारे ही एक स्टूडेंट ने फॉर्म भरा है लेकिन हमने उसको हटा दिया है यहाँ पे। तो क्वालिफिकेशन, ये सब चीजें जो आपने वहां पे डाली थी वो सब यहां पर आपकी आ जाएगी। कुछ चीजें जो आपको सिलेक्ट करनी है वो देख लेते हैं। अगर आप एक सर्विसमैन हैं, यस या नो पे क्लिक करेंगे। एज रिलैक्सेशन, क्योंकि आपको पता है कि मिनिमम एज 18 है, मैक्सिमम एज 23 है, तो 23 से अगर आप ज्यादा के हो गए हैं और किसी कैटेगरी को बिलोंग करते हैं जिसमें S T, S C, OBC, तो आपको एज रिलैक्सेशन का फायदा चाहिए तो यस पे क्लिक करना है। अगर आप अभी 23 से छोटे हैं तो आप फिर भले किसी भी कैटेगरी के हों, आप नो पर ही क्लिक करें। और अगर एज रिलैक्सेशन चाहिए तो यस पे क्लिक करेंगे। फिर इसके बाद वो आपसे एज रिलैक्सेशन रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, सर्टिफिकेट्स हैं, वो आपसे यहाँ पे मांगेंगे। इसके अलावा एक और चीज है जिसमें कोई कंफ्यूजन वाली चीज नहीं है। सरकार आपके डेटा का एक पूछती है कि क्या आप जो जानकारी दे रहे हैं हम इसका यूज कर सकते हैं, भारत सरकार के पास रहेगी, ताकि कोई और ऐसी जॉब या कोई इंफॉर्मेशन जो आपके काम की हो वो सरकार आपको दे सके। तो आप यस पे क्लिक कर दीजिए, यहां कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद आपसे तीन एग्जाम सेंटर्स के प्रेफरेंस मांगे जाएंगे, तो अपनी लोकेशन के हिसाब से अपने आसपास से आपको जो अच्छे करीबी सेंटर्स हो, प्रेफरेंस 1, प्रेफरेंस 2, प्रेफरेंस 3, तो तीन एग्जामिनेशन सेंटर्स आप डाल देंगे। इसके अलावा मीडियम आपको क्या रखना है, हिंदी में रखना है, इंग्लिश में रखना है, वो सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, अपना मीडियम आप तय कर लेंगे। ये और देख लीजिए, अगर आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है, है तो यस, नहीं है तो नो। और अगर जैसे ही यस पे क्लिक करेंगे तो वो दे देगा कि ए है, बी है, सी है, उसका आपको बोनस मार्क्स जो है एग्जाम में मार्क्स में आपको मिलना है। इसके अलावा अगर आप किसी प्रकार के national, international, state, district player रहे हैं तो जानकारी दे दो, नहीं भी दोगे कोई उससे खास फर्क पड़ना नहीं है, है ना। डोमिसाइल आपका कहाँ का है, तो अपना जो राज्य, जिस राज्य को आप बिलोंग करते हैं, जहां का आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, वो आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे, है ना, इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ पे कर देंगे, सब चीजें डबल डबल वेरिफिकेशन के लिए वो आपसे भरवाएंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि अगर आप किसी दूसरे राज्य में शिफ्ट हो गए हैं, है ना, क्योंकि आपका डोमिसाइल वहां पे चेंज हो जाएगा, तो वो आपको थोड़ा देखना पड़ेगा। जनरली आपके पास अगर एक परमानेंट बना हुआ है, क्योंकि उसी राज्य की आपकी लिस्ट और सारी चीजें बनेगी, तो अपने राज्य का सिलेक्शन अच्छे से कर लीजिएगा। सर्टिफिकेट जहां का है उस हिसाब से आप यहाँ पे सिलेक्ट करिएगा। नक्सल अफेक्टेड अगर आप डिस्ट्रिक्ट एरिया से हैं तो यस, नहीं है तो नो। बॉर्डर एरिया से हैं यस या नो। नोटिफिकेशन में सब चीजें प्रॉपर दी हुई है कि आपको इन सब के लिए क्या टर्म्स कंडीशंस हैं, तो वो थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा। कुछ नहीं है तो सब में आप नो करते चलिए। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज, प्रेफरेंस। तो देखिए, आपको आपने जब देखा होगा तो उसमें लिखा होगा कि अगर बीएसएफ लेना है तो ए लिखिए, है ना, जैसे मैंने यहां पे कर दिया है। तो ये एक हमारी चॉइस है, आपके ऊपर हम इस चीज को छोड़ते हैं। जैसा मैंने कहा कि अगर आप वीडियो को देख लोगे तो आप खुद समझ जाओगे आपके लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है, बट स्टिल हमारे जो थॉट्स है वो हम आपको बता रहे हैं। सबसे ज्यादा क्या होता है, ये लोग जान करके भी बीएसएफ को सबसे ऊपर रखते हैं। एग्जाम का जो फॉर्म ऑनलाइन वाला कोई आपका भाई कोई भी दुकानदार भरता है तो वो एबीसीडी डायरेक्ट पूरा डाल देता है। सबसे ज्यादा जो बच्चे पसंद करते हैं वो क्या करते हैं, एसएसएफ। हालांकि इनमें वैकेंसीज कम होती है, कट ऑफ भी अच्छा खासा जाता है, लेकिन सबसे ज्यादा पसंद यही किया जाता है। देखो काम तो सब जगह करना है, लेकिन सबके अपने चैलेंजेस हैं, सबकी अपनी ड्यूटीज का जो एरिया है, पैटर्न है, बहुत सारी चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी पड़ती है। तो जॉब तो कोई भी हो टफ है, बट अगर इनमें से चुनने का है तो फिर आप अपने कंफर्ट और सारी चीजों के हिसाब से चुनते हैं। तो जनरली एसएसएफ और एनसीबी इनको ऊपर करते हैं, उसके बाद आप सीआईएसएफ, फिर एसएसबी, सीआरपीएफ, आईटीबीपी, और ये ऐसे हैं कि आईटीबीपी ये पर्टिकुलर कुछ एरिया तक, असम राइफल्स हो गया, बीएसएफ है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, तो इनको आप अंत में रख सकते हैं। एक तो ये होता है कि नहीं मुझे तो बीएसएफ में ही जाना है, मुझे तो सीआईएसएफ में ही जाना है, तो आप अपने हिसाब से कि भाई सीआईएसएफ में ही जाना है तो सबसे ऊपर रख लो आप। सीआईएसएफ का कोड क्या है, बी, बी को आप सबसे पहले कर दीजिए। तो अपनी चॉइस जरूर देखिएगा। ये हमने बताया है कि जनरली ये सबसे सेफ और जो अच्छे पदों के बारे में जहां पे जॉब के साथ साथ थोड़ी सी लाइफ भी बैलेंस हो जाती है वो है, और थोड़ा सा बाकी के कंपैरिजन में उतनी टफ नहीं होती है ड्यूटी, तो हमने ये अपने हिसाब से बनाया है। बाकी आप वीडियो से नॉलेज ले लोगे, आपका अगर कुछ जुनून है कि नहीं मुझे तो बीएसएफ में ही जाना है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, आप सबसे ऊपर ए लिख दोगे।
तो जब आप फॉर्म फिलअप कर रहे होंगे तो यहाँ पे आपको दो बार अपना सेम प्रेफरेंस डालना पड़ेगा। तो मान लीजिए आपने एच जी बी डी ये करा है तो यहाँ पे आप एच लिख देंगे, फिर इसके बाद आप जी लिख देंगे, फिर बी लिख देंगे और यही का यही आप यहाँ पे कॉपी कर देंगे। तो ये आप ध्यान रखें। और अगर आप किसी और से फॉर्म भरवा रहे हैं तब तो विशेष ध्यान रखें कि इसका, इसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बाद में फिर आप कुछ नहीं कर सकते। आपके कितने ही अच्छे मार्क्स हो, कुछ भी हो, माना यही जाएगा जो आपने फॉर्म में भरा है। तो ये विशेष रूप से ध्यान रखें, है ना। इसके बाद दो ही चीजें बचती हैं, आपका फोटोग्राफ और सिग्नेचर और पेमेंट। तो फोटोग्राफ में भी आपको मैं बता देता हूं, आजकल इसमें भी ऑप्शन आने लगा है कि अगर आपके पास फोटो नहीं है तो आप स्कैन करके या पर्टिकुलर ऐप डाउनलोड करके अपना फोटो लाइव उस समय भी ले सकते हैं, और पहले से है तो स्कैन करा लो, लेकिन लेटेस्ट होना चाहिए। ये एक बहुत बड़ा कारण है फोटो के कारण और सिग्नेचर के कारण फॉर्म रिजेक्ट होने का। मैं आपको ऐसे दिखा देता हूं, ये जो आपको दिख रहा है इसको अच्छे से देख लीजिए, और बाकी सारे ऐसा फोटो आपका नहीं हो, इधर उधर नहीं देखना है, डार्क नहीं होना चाहिए, चश्मा नहीं पहनना है, सेल्फी नहीं लेना है, बैकग्राउंड आपका हमेशा प्लेन होना चाहिए जो यहाँ पे लिखा है इन्होंने, है ना। इसके अलावा कोई कैप नहीं होना चाहिए, फोटो विदाउट शर्ट जो है वो नहीं फोटो होना चाहिए, सफिशिएंट लाइट होनी चाहिए आपकी, ब्लर नहीं होना चाहिए। इन सब चीजों का आपको ध्यान रखना है। तो फोटोग्राफ का विशेष ध्यान रखें, सिंपल कैमरे को देखते हुए प्लेन बैकग्राउंड के साथ आपकी फोटो होनी चाहिए, चश्मा और कैप ये कुछ भी नहीं होना चाहिए। और इसी प्रकार आपका सिग्नेचर है, तो सिग्नेचर में भी कहा जाता है कि 80% जो है ये आपके बॉक्स में होगा, तो 80% एटलीस्ट आपका सिग्नेचर इसमें कवर होना चाहिए। तो ये एकदम सही तरीका है आपके सिग्नेचर का। तो ऐसा कभी एक बाजू या ऐसा और आधा खाली इधर उधर है, ये सब रिजेक्ट होने के कारण होते हैं, और ये आपको उस समय दिखा भी देगा कि आपका किस प्रकार से अप्लाई हो रहा है, तो इसका भी आप ध्यान रखिए। इसके बाद आपके पास सीधा पेमेंट का ऑप्शन आएगा, पेमेंट आपने करा, सक्सेस का आपके पास आ जाएगा आ, मैसेज। यहां पर भी किसी भी माध्यम से आप ऑनलाइन यूपीआई और इन माध्यम से पेमेंट करेंगे, और वो भी सौ रुपए है, वो भी कुछ ही कैटेगरीज के लिए, बाकी ले, बाकी के लिए तो वो भी कोई चार्ज उसमें नहीं लगने वाला है। सिंपल है, कोई घबराने की बात नहीं है, आराम से फॉर्म भरिए, समय भी आपके पास है, और अच्छे से सारी चीजों को देखकर सीखकर सारे डॉक्यूमेंट्स, फोटोग्राफ, सिग्नेचर अच्छे से इकट्ठे करके, इनके सबके भी अपने साइज डायमेंशन होते हैं कि भाई लंबाई चौड़ाई इतनी होनी चाहिए, इतना साइज होना चाहिए, बहुत ज्यादा हेवी फाइल है तो वो अपलोड नहीं होगी, है ना। तो उसकी क्वालिटी और सब चीजें सब मेंशन है, और आप अगर किसी से फिलअप कराएंगे तो आजकल ये सब चीजें बड़ी सामान्य हो गई है, तो इनका बस आप ध्यान रखें। और ये जब हो जाए, सब कुछ सक्सेसफुल हो जाए, उसके बाद लग जाइए फिर अपनी तैयारी में।
और आपको कुछ इंफॉर्मेशन बस मैं दे देता हूं कि हम 13 सितंबर से नया SSC GD का लाइव बैच आपके लिए लेकर आ रहे हैं, जिसकी फीस मात्र 650 है अभी, और बैच चालू होने तक, उसके बाद फिर फीस बढ़ जाएगी। तो इसमें पूरा लाइव शानदार टीचर्स, और मैं आपको 9 सितंबर को टीचर्स से भी मिलवा दूंगा कि कौन-कौन क्या-क्या पढ़ाने वाले हैं। तो बहुत अच्छी शानदार टीम आपको इसमें मिलने वाली है। सारे subject, notes, study material, live classes, बाद में देखने के लिए रिकॉर्डेड क्लासेस, सब कुछ आपको इसके अंदर मिलने वाला है। और जीडी को लेकर बहुत सारी किताबें भी हैं, तो आप इनमें से भी कोई भी किताब ऑनलाइन घर बैठे बुला सकते हो, आसपास दुकानों से जानकारी ले सकते हो, अगर वहां अवेलेबल है तो वहां से ले लो, नहीं तो ऑनलाइन घर बैठे आपको किताबें भी मिल जाएंगी। अगर आप मध्य प्रदेश के हैं या आसपास राज्य के हैं और आप Indore आकर ऑफलाइन पढ़ना चाहते हैं इस एग्जाम के लिए, तो भी नया बैच 16 सितंबर से हम स्टार्ट कर रहे हैं, उसमें भी आप आ सकते हैं। और ये WiNNERS Institute की शिक्षकों की एक शानदार एक्सपीरियंस्ड टीम है जो आपको हर एग्जाम में हर तरफ से आपकी मदद करते हैं। और बाकी हाँ, ये आप देख लीजिए, अगर कोर्स लेना है तो WiNNERS Institute ऐप, और अगर आपको किताबें चाहिए तो विनर्स पब्लिकेशन ऐप, किताबों के लिए, कोर्स के लिए। और इस पे आप जाएंगे, किताबें भी आपको दिख जाएंगी। आ, कोर्स लेना है तो आपको सबसे ऊपर ही SSC GD का कोर्स दिख जाएगा 2025, उसको आप परचेस कर लें। और बाकी कोई दिक्कत परेशानी है तो सोमवार से शनिवार आप कॉल करके या मेल करके जानकारी ले सकते हैं। बाकी विनर्स के साथ टेलीग्राम पर, व्हाट्सएप पर और सभी प्लेटफॉर्म्स पे आप जुड़ें, क्योंकि कोई भी नई जानकारी आती है तो सबसे पहले आपको विनर्स के प्लेटफॉर्म्स पे मिलेगी, ऑथेंटिक, जेन्युइन। तो ये था फॉर्म फिलअप और पोस्ट प्रेफरेंस का। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो से आपके कुछ डाउट जो हैं, मतलब सब कुछ ही डाउट क्लियर हो गए होंगे, कुछ बचा नहीं होगा। Still if there is any confusion, कोई डाउट है, कोई समस्या है तो आप कमेंट करिएगा। मैं कल रात को भी लाइव आने वाला हूं और कल मैं आपको सभी विषय maths, reasoning, GS, Hindi, English का डिटेल्ड syllabus बताने वाला हूं। पिछले साल का क्या ट्रेंड रहा, किन टॉपिक से ज्यादा क्वेश्चंस आए, किन से कम आए, ये सब की जानकारी देने के लिए कल रात को मैं लाइव आने वाला हूं। तो अगर कोई प्रश्न है तब मैं आपके ओर क्लियर कर दूंगा, कमेंट कर दीजिएगा। अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, और कैसा लगा वीडियो ये भी मुझे बताइएगा। ऑल द बेस्ट। बाकी WiNNERS Institute इस पूरी यात्रा में आपके साथ है और प्रीवियस पेपर्स, मॉडल पेपर्स और सब सुविधाएं आपको विनर्स एप्लीकेशन पे मिली रही है और यूट्यूब के माध्यम से मैं आपको दे ही रहे हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद, ध्यान रखिए अपना, टेक केयर।